हाय गाइस, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? तो गाइस लास्ट वीडियोस में हमने colour theory देखी थी, जिसमें कि हमने complementary colour scheme, analogous colour scheme and कैसे हमारे कलर्स बनते हैं सब कुछ देख लिया था। अभी हमारा है monochromatic colour scheme. सो अगर आपने लास्ट वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए, क्योंकि आ, सब कुछ मैंने बहुत डिटेल में वहाँ बात की है ताकि कलर स्कीम में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। ओके, अभी हम देखेंगे monochromatic colour scheme. Monochromatic colour scheme क्या होती है? हमारे कलर स्कीम, हमारे जो कलर व्हील होता है उसमें जो हारमोनीज होती है उसमें हमने monochromatic colour scheme को देखना है कि इस कलर स्कीम से कैसे हमें मेकअप लुक करना होता है एंड क्या होता है इसका। ओके, सो सबसे फर्स्ट हम देखेंगे what is monochromatic colour harmony. Monochromatic colour harmony क्या होती है and what is monochrome makeup look. Monochrome makeup look क्या होता है, किस तरह से हम monochromatic makeup look क्रिएट करते हैं, हमारे मेकअप लुक में कैसे हम monochromatic कलर स्कीम को यूज़ करते हैं। ओके, एंड इसके एग्जाम्पल्स हम देखेंगे। तो ये तीनों बातें हमें देखनी है ताकि हम बहुत अच्छे से समझ पाएँ कि किस तरह से हम हमारे क, आ, हमारे मेकअप में ये वाले कलर स्कीम को यूज़ करते हैं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं what is monochromatic colour harmony. Monochromatic colour harmony क्या होती है। तो सबसे पहले मैं आपको guys what is monochromatic colour harmony.
तो देखिए डेफिनेशन बता
Okay, तो इसमें देखिए डेफिनेशन में हम देख लेते हैं monochromatic harmony uses one hue and various tint, tone and shade associated with that hue. अभी आप सोचेंगे कि ह्यू क्या होता है, तो ह्यू जो होता है वो होता है प्योर कलर। ओके, अब pure colour means pure colour क्या होता है, तो प्योर कलर जो कि जो शेड्स किसी की भी मिक्सिंग से नहीं बनाए जा सकते हैं। अभी आप बताइए मुझे कौन से शेड किसी की भी मिक्सिंग से नहीं बनाए जा सकते हैं। मैंने पहले वीडियोस में आपको बताया कि जो हमारे प्राइमरी कलर्स हैं उनको हम किसी भी कलर को मिक्स करके नहीं बना सकते हैं। That means जो ह्यू है वो हमारे हैं R Y and B, red, yellow and blue. Okay, so hue हम किसको बोलते हैं, रेड, येलो एंड ब्लू। और मोनोक्रोम कलर स्कीम में क्या होता है, जो हमारा प्योर कलर है उसमें हम जैसे हमने वाइट ऐड किया, ओके, जैसे रेड हमारा प्योर कलर है, ठीक है, रेड हमारा प्योर कलर है, रेड में अगर आप वाइट ऐड करेंगे तो आपको टिंट मिलेगा। ओके, तो आपको टिंट कौन सा मिलेगा, पिंक मिलेगा, ठीक है। रेड में वाइट ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा पिंक, ठीक है। सो टिंट क्या होता है, जब आप प्योर कलर में वाइट कलर ऐड करते हैं, जैसे आपने रेड में ऐड किया वाइट, देन आपको मिला पिंक, ठीक है। वैसे ही टोन क्या होता है, टोन होता है कि जब ग्रे ऐड करेंगे आप, जो प्योर ह्यू है उसमें ग्रे ऐड करेंगे। सो रेड में अगर आप ग्रे ऐड करेंगे तो आपको टोन मिलेगा। एंड शेड क्या होता है, जब आप प्योर कलर में ब्लैक ऐड करेंगे, ठीक है, तो रेड शेड क्या होता है, शेड में अगर आप ब्लैक ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा शेड, मतलब कि रेड में आपने ब्लैक ऐड किया तो आपको मिलेगा मरून कलर, ठीक है, मरून कलर मिलेगा आपको, तो ये होगा आपका शेड। तो monochromatic colour scheme में क्या होता है कि आप प्योर कलर्स को, मतलब सिंगल कलर को यूज़ करेंगे एंड आप यूज़ करते हुए उससे टिंट, टोन एंड शेड के अकॉर्डिंग, जैसे आपने आई मेकअप करना है तो आई मेकअप में आप क्या करेंगे, आप ऊपर पिंक से कॉन्टोर कर देंगे एंड आप रेड कलर आई मेकअप पे करेंगे, मतलब जो हमारा आई मेकअप होता है लिड पर, एंड आप मरून लिपस्टिक दे सकते हैं। ओके, सो सेम कलर्स को अगर हम यूज़ करेंगे, सिंगल कलर को, सिंगल कलर को टिंट, टोन, शेड ये क्रिएट करके यूज़ करेंगे तो वो होती है हमारी monochromatic color harmoni. ओके, तो I think आपको समझ में आ गया होगा। मैं एक बार आपको शेड क्रिएट करके दिखाती हूँ। तो देखिए गाइज, जैसे अभी ये हमने रेड कलर लिया है, ओके, एंड रेड में हम मिक्स करेंगे वाइट, ठीक है, हमने रेड में मिक्स किया है वाइट, तो रेड अभी तक हमारा प्योर कलर है, ठीक है, रेड हमारा प्योर कलर है। लेकिन जब आप रेड में वाइट मिक्स कर देंगे तो आपको शेड मिलेगा, टिंट हो जाएगा, मतलब ये पता है ये रेड का टिंट है पिंक, ठीक है, तो आपको मिलेगा पिंक, ये टिंट है। ओके, एंड रेड में अगर आप ब्लैक ऐड करते हैं, ठीक है, रेड में अगर आप ब्लैक ऐड करते हैं तो आपको मिलेगा मरून कलर। थोड़ा सा ब्लैक और लेंगे, ये देखिए, ठीक है, एंड यहाँ आप मिक्स कर देंगे तो ये आपको मिल गया मरून शेड, दिख रहा होगा आपको, ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये मरून एंड पिंक, ठीक है। सो, इस तरह से हम tint, tone and shade create करते हैं। इस तरह से आपको ये monochromatic colour scheme के लिए एक सिंगल कलर से आपने मेकअप करना होता है, ठीक है। सो, आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम मोनोक्रोम कलर हार्मोनी को यूज करते हैं। So what is monochrome makeup look? Monochrome makeup look is when your face, eye and lip makeup are in the same colour palette. Okay, it means same colour palette means कि आपने आईज पर भी पिंक यूज़ किया है, लिप्स पर भी आपने पिंक यूज़ किया है, आपने ब्लशर भी पिंक यूज़ किया है, तो मतलब आपका पूरा लुक सेम है, एक ही कलर से है।
एक ही पैलेट से है, ठीक है, मतलब सेम कलर पैलेट से है, तो उसको हम बोलते हैं मोनोक्रोम मेकअप लुक। जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल है आलिया भट्ट। आलिया भट्ट ने अपनी शादी में मोनोक्रोम मेकअप लुक ही लिया है with no makeup look. Okay, उन्होंने बहुत ही लाइटली अपना बेस क्रिएट करवाया है एंड जो उनका I look है, मैं साइड में आपको पिक लगा दूंगी, आप देखिएगा, वो मोनोक्रोम मेकअप लुक ही है। ओके, सो और देखिए गाइज, अब इसको किस तरह से आप यूज़ करेंगे, क्या है, क्या क्या आप इसके एग्जाम्पल है वो हम देख लेते हैं। ओके, सो देखिए आप यूज़ कर सकते हैं ऑरेंज, जैसे आपने ऑरेंज कलर आइज़ के लिए भी आपने यूज़ किया है, इसमें आप रस्टी ऑरेंज यूज़ करेंगे, ठीक है, रस्टी ऑरेंज आपने यूज़ किया है आइज़ के लिए एंड लिप्स पर भी आपने ऑरेंज टोन ही यूज़ किया है, जो भी ऑरेंज टोन की लिपस्टिक है वही आपने लिप्स पर यूज़ की है एंड जो ब्लशर है, ब्लशर भी आपने ऑरेंज टोन का ही यूज़ किया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मोनोक्रोम मेकअप लुक। अभी लाइक आप पिंक टोन देख सकते हैं, ठीक है। पिंक टोन में आपने क्या करना है, आपने पिंक, आपने कोई भी पिंक मैट शेड यूज़ कर लिया अपनी आईज़ पर, अगर आप चाहते हैं तो शिमर शेड भी यूज़ कर सकते हैं उसके साथ में। एंड then आपने कोई भी पिंक टोन का ही ब्लशर अप्लाई किया है एंड पिंक टोन की कोई भी आपने लिपस्टिक अप्लाई की है। ओके, बट अब ये सब चीज़ें आपको देखनी है अपने स्किन टोन और अंडर टोन के हिसाब से, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि आप मेकअप करेंगे ना तो आपको स्किन टोन और अंडर टोन के हिसाब से वर्क करना है, क्योंकि अभी जैसे कूल अंडर टोन है तो कूल अंडर टोन पर जो शेड्स अच्छे लगेंगे उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको अपना लुक चूज़ करना है और उसके बाद में आपको मेकअप करना है। अभी ब्राउन टोन्ड मेकअप इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, ब्राउन टोन्ड। ओके, तो उसमें क्या होता है, ब्राउन शेड से ही आप आई मेकअप करेंगे, कोई भी आप गोल्डन शिमर यूज़ कर लेंगे एंड then bronzer आप यूज़ करेंगे ब्राउन, एंड कोई भी न्यूड ब्राउन जो शेड है वो आप एज ए लिपस्टिक यूज़ करेंगे। पिक मैं साइड में लगाऊंगी, आप देखना कितना प्यारा मेकअप लुक आता है। और अभी तो गाइस मोनोक्रोम मेकअप लुक इतना ज़्यादा ट्रेंड में है कि कैटरीना कैफ, आलिया भट्ट, इन सब ने मोनोक्रोम मेकअप लुक लिया है अपनी मैरिज में, तो काफ़ी ज़्यादा चलन में है। और भी मैं आपको इसके एग्जांपल बता देती हूँ। लाइक देखिए अभी आपको ये तो सिंपल, थोड़ा सिंपली में अगर आप जाते हैं तो आप ये वाले शेड यूज़ करेंगे, इससे आप ड्रामेटिक मेकअप लुक भी क्रिएट कर सकते हैं। लाइक जैसे आपको ब्लू कलर पे जाना है, ओके, तो ब्लू पे जाना है तो आपको लिपस्टिक भी ब्लू ही यूज़ करनी पड़ेगी, ब्लू आपका ड्रेस है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। लाइक ब्लू में थोड़ा सा आपने वाइट ऐड किया और उसको आपने एज ए ब्लशर यूज़ कर लिया, ब्लू लिपस्टिक एंड ब्लू आपका, ब्लू में आप ब्लैक ऐड करेंगे तो आपका नेवी ब्लू कलर आपका आई शेडो के लिए बन जाएगा। तो इस तरह से आप यूज़ करेंगे पिक्स, इनके एग्जाम्पल भी मैं आपको लगा दूंगी, आप देखना कितने अच्छे लगते हैं, लेकिन वो ड्रामेटिक लुक में, क्योंकि इतना बोल्ड हम ब्राइड्स को नहीं दे सकते हैं, ना ही कोई पार्टी में हम इतना बोल्ड मेकअप लुक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ड्रामेटिक लुक क्रिएट करना है तो आप ये वाले शेड्स यूज़ कर सकते हैं, लाइक ब्लू यूज़ कर सकते हैं, ग्रीन यूज़ कर सकते हैं। अभी आप अगर थोड़ा सिंपल में जाना चाहते हैं तो आप पर्पल की तरफ जा सकते हैं। तो कुछ शेड्स के एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे लिखवा देती हूँ, तो वो आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया रस्टी ऑरेंज अगर आप आई शेडो यूज़ करते हैं तो आप ऑरेंज टोन का ब्लशर दे सकते हैं, ऑरेंज टोन की लिपस्टिक दे सकते हैं, ठीक है। अभी आपको देना है वार्म अंडरटोन पर, ओके। वार्म अंडरटोन पर आप ये वाले शेड यूज़ करेंगे। और वहीं पर अगर आप कूल अंडरटोन पर जाना चाहते हैं तो आप पिंक की साइड जा सकते हैं, ठीक है। पिंक शेड्स जो लाइट पिंक शेड्स होते हैं हमारे कूल अंडरटोन पर बहुत अच्छे जाते हैं, तो ये वाले शेड्स आप जिनमें थोड़ा सा ब्लू अंडरटोन हो, ठीक है, तो वो वाले आप जा सकते हैं कूल अंडरटोन पर। उसके बाद में देखिए रोज़ी रास्पबेरी टाइप के जो शेड्स होते हैं, मैं आपको एक मेकअप लुक यहाँ दिखाऊंगी, पिक लगा दूंगी मैं, तो आप देखना कितना प्यारा लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है। सो, इस तरह से भी आप लुक क्रिएट कर सकते हैं। अभी जो पीची टोन्स होती हैं वो वार्म अंडरटोन पर बहुत अच्छी लगती हैं, तो ये भी आपको वार्म अंडरटोन पर यूज़ करना है, ठीक है। और ये देखिए आप ये कूल पे भी दे सकते हैं, वार्म पे भी दे सकते हैं, according to skin tone and undertone आपको ज़रूर से ध्यान रखना है। वार्म न्यूट्रल शेड्स आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, वार्म न्यूट्रल शेड्स भी काफ़ी अच्छे लगते हैं, ठीक है। सो वार्म न्यूट्रल शेड्स आप यूज़ कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, ब्राउन ले सकते हैं। अभी ब्राउन में क्या है, ब्राउन लाइट कलर का आप कोई भी मैट शेड देंगे, ठीक है, लाइट मैट शेड आप दे देंगे आईज पर। और उसके बाद में आपको चीक्स पर भी आप है ना थोड़ा सा जो हमारा ब्रोंजर आता है वो वाला आप चीक्स पर blusher as a blusher use करेंगे, एंड जो लिपस्टिक है वो कोई भी न्यूड ब्राउन शेड आप यूज़ करेंगे, तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। मैं आपको पिक दिखाऊंगी, इसमें आप ज़रूर देखना और कोशिश करना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आप आई मेकअप लुक देखना एंड आप लिपस्टिक देखना एंड जो फेस मेकअप है उसमें आप ब्लशर को अच्छे से देखना, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कौन सा मेकअप लुक हमारा monochromatic makeup look होता है और हमें कैसे इसमें शेड्स यूज़ करने पड़ते हैं, कैसे हमारे ये मेकअप में काम आती है ये वाली स्कीम, ठीक है। तो मेकअप लुक में आप क्या करेंगे, जो भी न्यूड और पेस्टल टाइप के शेड है, न्यूड एंड पेस्टल टाइप के शेड है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत अच्छे लगते हैं इनके साथ में। और अगर आपको ड्रामेटिक लुक देना है तो फिर आप जो हमारे बोल्ड कलर्स हैं वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बोल्ड कलर्स की पिक भी मैं आपको लगा दूंगी कि बोल्ड कलर्स हमें कैसे यूज़ करना है। एंड जो ये हम थोड़ा सा सिंपली में जाते हैं तो ये भी मैं आपको इसमें एग्जाम्पल दिखा दूंगी। सो गाइस उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमें मोनोक्रोमेटिक कलर लुक क्रिएट करने होते हैं एंड हम हमारे मेकअप लुक में, जो कि हम ब्राइडल मेकअप आर्टिस्ट हैं, तो उसमें हम इसको कैसे यूज़ करते हैं। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।